तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि चाइना पिछले कुछ सालों से भारत के पड़ोसी देशों के अंदर एक बहुत ही भयंकर और खतरनाक चाल को चल रहा है। बेसिकली इस चाल के अंतर्गत भारत के पड़ोसी देशों में खास करके पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका जैसे देश में चाइना अपने हथियारों को बेच रहा है ताकि इन देशों के अंदर अपने पकड़ को मजबूत कर सके और भारत को घेर सके। पर दोस्तों, चाइना अब अपने इस प्लान में खुद ही उल्टा फंस गया है, मतलब चाइना अपने खुद के बिछाए हुए जाल में ही फंस चुका है, क्योंकि भारत की तरफ से अब टिट फॉर टैट के नीति को अपनाया जा रहा है। मतलब चाइना जिस तरीके से भारत को घेरने का प्रयास कर रहा था, भारत सेम उसी तर्ज पे चाइना को घेर रहा है। और दोस्तों, इसके लिए अब भारत का फोकस साउथ चाइना सी के उन देशों के तरफ है जिसका बॉर्डर डिस्प्यूट चाइना के साथ है। बेसिकली दोस्तों, उन देशों के अंदर भारत अपने हथियारों के एक्सपोर्ट को बढ़ा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक अब इन देशों में से फिलीपींस को भारत और अतिरिक्त हथियार बेचने जा रहा है। आप लोगों को पता ही होगा कि फिलीपींस की तरफ से ऑलरेडी भारत से ब्रह्मोस मिसाइलों को फिलीपीन मरीन के द्वारा खरीदा जा चुका है, लेकिन अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस आर्मी भी इन मिसाइलों को लेकर इंटरेस्टेड है और फिलीपीन एयरफोर्स भी भारत से कुछ हथियारों को खरीदना चाहता है। और रिपोर्ट के मुताबिक इनमें तेजस मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्ट तो है ही, साथ में इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले BrahMos-NG जैसे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल भी है, जिसे कि फिलीपींस नेवल स्ट्राइक मिसाइलों के रूप में खरीदना चाहता है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस के जो एरोस्पेस डेवलपमेंट कोर है वो भारत के हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड मतलब एक जाना पहचाना एरोस्पेस जायंट के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करना चाहता है, ताकि इस कोलैबोरेशन के अंतर्गत एडवांस Tejas Mk1A जैसे एयरक्राफ्टों को फिलीपींस के बेड़े में शामिल किया जा सके, जिसे कि फिलीपींस अपने बेड़े में एक ताकतवर तरीन नेवल स्ट्राइक प्लेटफॉर्म के रूप में शामिल करना चाहता है। और फिलीपींस ये भी चाहता है कि इसमें ताकतवर तरीन BrahMos-NG जैसे मिसाइल भी शामिल हो। अब दोस्तों, ये जो ग्राउंड ब्रेकिंग पार्टनरशिप का जिक्र किया जा रहा है, असल में इससे फिलीपींस के डिफेंस कैपेबिलिटी में कई गुना वृद्धि होगा। और आप लोगों को बता दूं कि इससे केवल फिलीपींस के एयरफोर्स के ताकत मतलब फिलीपींस के जो एरियल पावर है उसमें ही वृद्धि नहीं होगा, बल्कि नेवल कैपेबिलिटी में भी वृद्धि होगा। और रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि असल में भारत के जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड वो फिलीपींस के एरोस्पेस डेवलपमेंट कोर के साथ मिलकर एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और म्यूचुअल ट्रस्ट के तहत अपने इक्विपमेंटों को फिलीपींस में लोकली असेंबल करने के लिए भी तैयार है, ताकि दोनों देशों के जो डिफेंस रिक्वायरमेंट है उसे पूरा किया जा सके। और दोस्तों, इसके अलावा कुछ समय पहले आप लोगों को एक खबर के माध्यम से बता चुका हूं कि फिलीपींस को किस तरीके से भारत के द्वारा एक सॉफ्ट लोन का भी ऑफर किया गया है। और दोस्तों, ये जो सॉफ्ट लोन है इसका उपयोग करके फिलीपीन कम से कम इंटरेस्ट रेट में भारत से करीबन 20 समय के अवधि के दरमियान हथियारों को खरीद सकता है। और दोस्तों, ये फिलीपींस जैसे देशों के लिए काफी बढ़िया ऑफर है। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो ऑलरेडी भारत और फिलीपींस के बीच में हथियारों का डील शुरू हो चुका है, जिससे कि नए हथियारों के डील में काफी आसानी भी होगा। अब दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस असल में करीबन 40 मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए चाहता है, जो कि फिलीपींस के री होराइजन 3 इनिशिएटिव के अंतर्गत है। और दोस्तों, इस इनिशिएटिव के अंतर्गत फिलीपींस अपने नेशनल इंटीग्रिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए और डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर को और मॉडर्नाइज करने के लिए एक प्रयास चला रहा है। जबकि टीवी फाइव न्यूज के इनिशियल रिपोर्ट में दावा किया गया था कि फिलीपींस करीबन 400 बिलियन फिलिपीनी करेंसी के लागत से करीबन 49 ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है, लेकिन कुछ ऑफिशियल जानकारी में बताया जा रहा है कि री होराइजन प्रोजेक्ट के अंतर्गत करीब करीब 40 एयरक्राफ्टों को 405 बिलियन फिलिपीनी करेंसी के लागत में खरीदा जाएगा। अब दोस्तों, इससे एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये जो डील है ये भारत के लिए काफी बड़ा संभावना है। और दोस्तों, इस डील के अंतर्गत अगर भारत अपने Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को बेच पाता है तो ये भारत के लिए पहला ऐसे एयरक्राफ्टों का डील होगा, जबकि दूसरी तरफ खाली तेजस एयरक्राफ्टों के डील ही नहीं बल्कि इन एयरक्राफ्टों को अगर फिलीपींस के द्वारा खरीदा जाता है तो आने वाले समय में फिलीपींस इन एयरक्राफ्टों के हथियार के लिए भी भारत के साथ डील करेगा, जिनमें BrahMos-NG जैसे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल तो प्रमुख हथियार होगा ही, साथ में भारत में इन एयरक्राफ्टों के लिए बनाए गए दूसरे हथियार जैसे कि Astra mark one beyond visual range air to air missile और कई तरीके के अन्य एयर टू सरफेस और एयर टू एयर मिसाइल भी फिलीपींस खरीद सकता है। यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों ये भी जान के रखना चाहिए कि भारत के द्वारा फिलीपींस के सामने और भी कई तरीके के हथियारों का ऑफर रखा गया है, जिनमें हाल फिलहाल में ही लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर मतलब प्रचंड हेलीकॉप्टर के ऑफर के साथ साथ हॉविट्जर का भी ऑफर रखा गया है, जबकि इससे पहले भारत के द्वारा फिलीपींस के सामने अपने एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ध्रुव और लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर जैसे हेलीकॉप्टरों का भी ऑफर रखा गया है। लेकिन फिलहाल जो बताया जा रहा है कि फिलीपींस के सामने एक सॉफ्ट लोन का ऑफर रखा गया है, ये असल में फिलीपींस के लिए एक आकर्षणीय ऑफर हो सकता है, जो कि भारत के डील को सुनिश्चित करने के लिए काफी अधिक मददगार भी होगा। और दोस्तों, इससे एक तरीके से चाइना के आसपास के देशों में जो भारत का दबदबा है वो भी बढ़ेगा और जिन देशों को चाइना लगातार धमकाने का प्रयास कर रहा है या जिन देशों के जमीन को हथियाने का प्रयास कर रहा है, एक तरीके से उन देशों को मजबूत करना भी होगा। हालांकि दोस्तों, यहाँ पे केवल फिलीपींस ही नहीं है बल्कि इसके अलावा वियतनाम, इंडोनेशिया, मलेशिया, ब्रुनेई जैसे देश भी भारत से हथियार खरीदना चाह रहा है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक इन सभी देशों के साथ ब्रह्मोस जैसे मिसाइलों को लेकर जहां पे भारत बातचीत कर रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ कुछ और भी हथियारों का ऑफर इन देशों के सामने भारत की तरफ से रखा गया है। पर दोस्तों, इसके अलावा भी चाइना के लिए और एक चिंता का विषय ये है कि एक तरफ जहां पे भारत एक्सपोर्ट मार्केट में लगातार सफलताएं हासिल कर रहा है तो वहीं पे चाइना को लगातार एक्सपोर्ट मार्केट में एक के बाद एक झटके का सामना करना पड़ रहा है। क्योंकि दोस्तों, सोवियत यूनियन टूटने के बाद चाइना के द्वारा जिस तरीके से सोवियत यूनियन के टेक्नोलॉजी को चुरा के हथियार बनाया गया है, इससे चाइना के जो हथियार है वो काफी सस्ता भी हुआ। और दोस्तों, एक तरीके से आप कह सकते हैं कि कीमत कम होने के कारण चाइना के इन हथियारों का एक्सपोर्ट मार्केट में इनिशियली काफी सफलताएं भी रहा। पर दोस्तों, अब धीरे धीरे करके जिन देशों के द्वारा चाइना के हथियार खरीदा गया है उन देशों के तरफ से इन हथियारों को लेकर कंप्लेन किया जा रहा है और ज्यादातर देशों का कहना है कि ये जो हथियार है ये सस्ता तो है लेकिन काम नहीं करता है और ज्यादातर हथियार आइदर डिफेक्टिव निकल जाता है या फिर चाइना के जो मैन्युफैक्चरर है उनके द्वारा आफ्टर सेल सर्विस प्रोवाइड ही नहीं किया जाता है।
इवन दोस्तों Stockholm International Peace Research Institute के रिपोर्ट को अगर देखा जाए तो आठ चाइनीज कंपनी जिनमें AVIC, Norinco, China South Industry Group Corporation, China Aerospace Science and Industry Corporation, China Aerospace Science and Technology Corporation और China Electronic Technology Group Corporation है। ये असल में साल 2022 में दुनिया के 100 बड़े हथियारों के मैन्युफैक्चर कंपनियों में शामिल था, जिनके द्वारा कॉम्बाइंडली 108 बिलियन डॉलर रेवेन्यू जनरेट किया गया, जो करीब करीब 2.8 परसेंट होता है। हालांकि साल 2013 से साल 2017 के टाइम फ्रेम के दरमियान साल 2018 से साल 2022 के इस टाइम फ्रेम में चाइना के हथियारों के बिक्री में करीबन 23 प्रतिशत तक कमी आया है और इसके पीछे असल कारण इन हथियारों के क्वालिटी में खराबी होना और आफ्टर सेल सर्विस ना होना। और दोस्तों इसका एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल जॉर्डन के द्वारा खरीदा गया चार सी एच फोर जैसे ड्रोन है, जो कि साल 2016 में जॉर्डन ने हासिल किया था और तीन साल के इस्तेमाल के बाद ही जॉर्डन के तरफ से इसे फॉर सेल के लिए रख दिया गया, क्योंकि ये अनमैन एरियल व्हीकल इतना खराब क्वालिटी का था कि जॉर्डन जैसे देश भी इसे इस्तेमाल करने से डर रहा था। इवन इसके अलावा बताया ये भी जाता है कि ऐसे करीबन 20 ड्रोनों को इराक को भेजा गया था, लेकिन उनमें से करीबन आठ ड्रोन उड़ते ही क्रैश हो गया। इवन पाकिस्तान के तरफ से भी चाइना से काफी बड़े मात्रा में ऐसे ड्रोनों को खरीदा गया था, लेकिन दोस्तों वो ड्रोन पा, पाकिस्तान पहुंचने के बाद उड़ने लायक नहीं रहा और पाकिस्तान चाइना के क्लोज तरीन डिफेंस एलाई होने के बावजूद चाइना के द्वारा पाकिस्तान के इन ड्रोनों को रिपेयर करके तक नहीं दिया गया। इवन दोस्तों खाली ये ड्रोन नहीं बल्कि पाकिस्तान को जो चाइना के द्वारा जे एफ सेवनटीन जैसे एयरक्राफ्ट बेचा गया है, उन एयरक्राफ्टों को लेके भी रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि कम से कम 40 प्रतिशत एयरक्राफ्ट तो पाकिस्तान के अंदर ग्राउंडेड है, जबकि म्यांमार के तरफ से भी जिन एयरक्राफ्ट को खरीदा गया था उनमें भी कम से कम 100 प्रतिशत एयरक्राफ्ट ग्राउंडेड है। और दोस्तों इस तरीके के हथियारों के फॉल्टी निकलने के कारण चाइना के जो हथियार है, जो एक समय सस्ता होने के कारण कई सारे देशों के द्वारा पसंद किया जा रहा था, वही देश आज चाइना के हथियारों से अपने आप को खाली दूर ही नहीं कर रहा है बल्कि भारत के हथियारों के करीब भी आ रहा है। एग्जाम्पल के रूप में अफ्रीका के देशों को ही देख ले, जो एक समय तक केवल चाइना के हथियारों को ही खरीदने के सोच विचार रखता था, वो आज भारत के साथ भी हथियारों के डील को लेकर चर्चा कर रहा है। इवन नाइजीरिया और कई सारे अन्य अफ्रीकाई देश तो भारत के लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर और कई तरीके के मिसाइलों को लेकर भी इंटरेस्टेड है। दूसरी तरफ दोस्तों मिडिल ईस्ट के देशों के अंदर भी भारत के हथियारों को लेकर काफी अधिक चाहत दिखाया जा रहा है, जो एक तरीके से चाइना के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। और दोस्तों इससे चाइना जो सपना देख रहा था कि सस्ता हथियारों को अन्य देशों से कॉपी करके बना के हथियारों के एक्सपोर्ट के मार्केट के ऊपर कब्जा करेगा और दोस्तों इसी इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करके उन देशों के अंदर अपने बेसेस और मिलिट्री ठिकानों को बनाया गया, वो सपना भी चाइना का चूर चूर हो रहा है। तो वहीं पे भारत को घेरने का जो सपना है वो अब चाइना को उल्टा पड़ गया है और चाइना अपने खुद के जाल में ही फंस चुका है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत को क्या और अधिक मात्रा में साउथ चाइना सी के देशों को अपने हथियार बेचना चाहिए और हथियारों को बेचने के लिए इस तरीके से सॉफ्ट लोन देना चाहिए? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।